आज की जो रेसिपी है वो हेल्दी होने के साथ साथ काफी यूनिक है कि क्यूंकि इसको मैंने क्रिएट किया है ऐसी रेसिपी आपने शायद ही कहीं देखी होगी पर फ्रेंट्स अगर आपने कभी इस तरह की रेसिपी बनाई है तो मुझे कामेंट सेक्षिन में बताएं अब ही फिलाल मैंने एक कटोरी सूजी भी ली है में भी सूजी हमें थोड़ा ज्यादा और लग सकते आगे तो यहां पर हम क्या करेंगे कि चावल को हमें पीसना आया तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल कर इसका एकदम फाइन पेस्ट हम बना लेंगे तो यहां पर मैंन इसको स्किप कर सकते हैं और इनको हम मिलाएंगे अच्छी तरह से तो पहले अभी मैंने इसमें पानी वेगेरा कुछ नहीं डाला है क्योंकि हमारा जो चावल था उसमें अल्रेडी काफी ज्यादा पानी था तो इसको देखिए मैंने अच्छी तरह से मिला लिए इसको कमब जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक यह मैंने ले लिए हैं मकई भुट्टा अभी काफी ज्यादा सीजन में है तो यह देसी वाला भुट्टा है इसको अच्छी से क्लीन कर लिया है और इसके पाद इस तरह से चाकू की मदद से इसके सारे जो करनल्स हैं वह हम निक अगर वह काफी टाइम टेकिंग प्रोसेस गोड़ाता है तो इस तरह से आप नाइफ से इनके सारे करनल्स को निकालने तो यह देखिए मैंने यह नहीं निकाल लिया है और इसको भी अडालेंगे थोड़ी सी लेसन की कलियां अगर अगर आप लेसन नहीं खाते तो आप सक् तो यह देखिए हमारा यहां कॉर्ण भी पिसकर रेडी हो गया है और अब हम इसे में डाल देंगे थोड़ी से बारीक कटे हुए प्याज थोड़ी सी शिमला मिर्श साथ ही में थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ गाजर तो वेजीज आपके पास जो भी हो आप वो डाल सकते ह तो यहां थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा बिलकूर हम इसमें डाल देंगे भुना हुआ जीरा साथ में थोड़ा सा नमक डाल देंगे और फिर इन सभी चीजों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अभी हमारी स्टफिंग यहां रेडी हो गई है अभी हम इसको इसमें दो से तिन सूजी मैला लेड़ इसमें तो एक बार यू अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह देखिए, मैंने साथी मिनुट्स इन साथे को तो थोड़ा सा नमस्तौरी को थोड़ा सा प्ली एक स्टफिंग मुक्स कर लेगे और साथी मिनिट ऑफ स्टोड़ साधे तरह में भी हमें बोचन आटय कोको सा क्या चीजा की निए विला लेकlles तो फैल कर दिक में पार दूक्त रखा लिए और हमोटा नशा मॉटा नशाथ प्टलतील नशाद पारागए हम भाफ मेरे अपने मला कर दें या थी चुरोष रेखेें और इस मलें पर कर लिया है और यहां सभी को मैंने रेडी कर लिया है और अब हम इसको करेंगे स्टीम करने के लिए मैंने यहां पर आपके पास अगर स्टीमर है तो आप यूज कर सकते हैं मैंने एक पैन में पानी डाल दिया था स्टैंड डाली है उसके नीचे और उसके ऊपर एक थाली रख करना है और हमें इसको कम से कम 25 मिर्ट तक पकाना है तो यह देखिए अल्मोस्ट 25 मिर्ट हो गए है बीच बीच में आप स्टीमर में पानी का लेवल चेक करते रहें नहीं तो पानी सूख जाने पर सभी चीज जल जाएंगी तो यहां पर देखिए एक नाइफ हम सेंटर में ड और फिर इस कि अटर्क मैं चीज पानी कि और हम प्रयूस्ट 6ि 5 facto कि अचाने मैं तो यहां पर इसको तो जब चुटा हो जाए तब तैसले तो इसी तरह से आप इसको स्लाइसे में काट लेंगे देखिए काफी अच्छी सेट हो गया है एक दम जम गई है कॉर्ण जो गिली गिली सी थी तो स्टीम हो गई है सबी चीज़े यहां मैंने सब को काट कर रेडी कर लिया है और अब तड़की के लिए हम क्या करेंगे कि एक क काफी अच्छा टेस्ट आता है और इसमें सारी पिठियां चली जाएंगी और इनको हमें हाई फ्लेम पर दो मिनिट के लिए लगातार चलाते हुए भुल लेना है तो हलका सा यह क्रिस्प हो जाएगा उपर से हां यहां पर मैं थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल जाल जो की काफी चट पटा टेस्ट आता है थोड़ा सा आप चाहें तो इसमें चाट मसाला डाल सकते हैं अगर आपको बच्चों को सर्फ करना है तो बलीव मी फ्रेंड्स यह काफी यमी लगते हैं तो एक बार मेरी इस रेसिपी को आप ट्राय जरूर कीजेगा और अगर आपको यह म प्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर करें और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें तब तक के लिए बाबाए